कि जितने भी नंबर्स आया है उस पर आपका टेक क्या है नंबर्स सब सैटिसफाइड है इन फोसिस ने दे दिया टीसेस ने दिया रिलाइंस ने दिया है एच डी एफसी ने बताए देखे नंबर्स तो बस शुरुआत हुआ है और जो नंबर्स अब तक आए है वो तो मोटा की रूप दिखेगा कि नंबर्स कैसे है अब तक जो आए है देखे आई-टी जो सेक्टर है ये इन एक्सपेक्टेड लाइंस था टोटली सिंगल डिजिट होगा अट्रिशन लेवल्स हाई होगा और जब तक यूएस में भी एलक्शन्स खतम नहीं हो जाते मुझे नहीं ल तो आई-टी एक तरीके से डोंट टच सेक्टर होके रखा अभी फिला और जब इंप्रूव होंगे तर देखा जाएगा और जो एज़िए है एज़िए तो मैंने बाई कॉल दिया था कल आपके शोग पे दूसरे एक शोग पे तो मुझे लगता है कि वहां पे नंबर ठीक अच्छी बार ठीक है ठीक है सर आपका हमको टेक समझ में आ गया अब ज़रा कुछ एक शेयर जोर पता करना चलगते हैं अब बाद में कॉप्शन का ट्रेड वगरा वगरा सब बहुत सारे चीजे आपके हम सामने रखेंगे पहले ज़रा कुछ एक ट्रेड ले आते हैं जहा ठीक है fp-u में भी apply करवाया है clients को और major हमने अभी fp-u में participate करवाया है और हमें लगता है जिस तरीके से momentum बनाएं फोड़ा फोन आइडिया में यह एक जिस तरीके तो इसमें नेक्स टार्गेट जो बन सकता है वह सोला रुपे से अठार रुपे की तरफ भी आते वे दिख सकता है क्योंकि अब मेजर जो इसमें लिस्टिंग जो होगा एफ्पो के शेयर्स जब अलॉट होंगे अरॉड 25 एक्सपेक्टेड डेट है वहाँ पर वह जो सप्ला रहता है वह किस तरीके से अब्साब होता है मार्केट में वह एक इंपॉर्टेंट रहेगा लेकिन अगर वह सप्ला होता है एराउंड 14 रुपी के आसपास तो हमें लगता है कि इसका मोमेंटम फे 16-18 रुपे की तरफ भी कंटिनिटी में आते में दिख सकता है तो जिनके पास भी ट्रेड हैं लॉंग साइट का ट्रेड है बने रहना चीप हालाकि स्टॉक एफेंडों में बैन है तो कैस सेग्मेंट में जिनके पास पोजीशन है यहां पर हमें लगता है कि अब 13 रुपे का स्टॉप लॉस रखके पोजीशन होड़ रखना चाहिए